फ़ोन की घंटी सुनते ही Jampa खाना छोड़ के अपनी रूम की तरफ़ भागी। उसकी मुस्कुराहट बता रही थी कि कॉल उसके प्यारे भाई Dorje का था। पर चेहरे के एक्सप्रेशन को स्माइल से हॉस्टाइल होते हुए ज़्यादा देर नहीं लगी। सॉरी जैमी, Dorje बोला, लास्ट मिनट पे छुट्टी अप्रूव हुई और अब चेन्नई से लेह की सारी फ्लाइट्स बुकड हैं। लगता है इस Rakshabandhan पे तुम्हारी कॉकरोच से रक्षा करने नहीं आ पाऊँगा। It's not funny भाई, Dorje को Jampa ने डांटा। And it's not about Raksha you know, एक ही तो फेस्टिवल है which is about you and me, और उस पे भी तुम यहाँ नहीं होंगे। मुझे ऐसा लग रहा है कि you don't care for me any more. और ये कहकर Jampa ने कॉल डिस्कनेक्ट कर दिया। Dorje को तो जैसे सांप सूंघ गया। Jampa ने इतनी बड़ी बात कह के उसे सोचने पे मजबूर कर दिया था। उधर Jampa का गुस्सा कुछ कुछ ठंडा होने लगा था। अपनी ड्रॉर से राखी निकाल के Jampa ने Dorje के कमरे का रुख किया। कमरे में पहुंचकर Dorje की फोटो पे राखी सजाई और अपनी नम आँखें पोंछते हुए बोली, Happy Rakshabandhan भाई, wish you were here. दोस्तों, कोई कुछ भी कहे, ये भाई बहन का बंधन तो प्रोटीन शेक पीने वाले पहलवान से भी मजबूत होता है। Jampa के wish you were here कहते ही मानो राखी के धागे में जान आ गई हो। यहाँ राखी हिली और वहाँ Dorje के फोन पे ट्रैवल बुकिंग ऐप खुली। चेन्नई से दिल्ली की फ्लाइट बुक होते ही Dorje ने सूटकेस निकाला और लगा पैकिंग करने। अगले दिन लेह में मौसम कुछ खराब था। तूफानी हवाओं से हर जगह तिब्बती प्रेयर फ्लैग जोर से फड़फड़ा रहे थे। ऐसा ही एक तेज हवा का झोंका Dorje की खिड़की से अंदर आया और फोटो पे सजी राखी को उड़ा ले गया। कमरे के दो चार चक्कर लगाकर इस फ्लाइट का फ्यूल खत्म हो गया और कबर्ड के पास वाली कुर्सी पर राखी की इमरजेंसी लैंडिंग हुई। यहाँ राखी कुर्सी पे लैंड हुई और वहाँ दिल्ली में Dorje की फ्लाइट भी। बेल्ट नंबर चार से अपना सामान कलेक्ट करके Dorje ने फिर ट्रैवल बुकिंग की ऐप खोली और चंडीगढ़ तक की ट्रेन की टिकट बुक कर ली। शाम को Jampa के कुछ दोस्त मूवी नाइट के लिए घर आए, पर जुगाड़ू होम थिएटर में सोफा थोड़ा छोटा पड़ गया। बस फिर क्या था, सोनम और एडन घर के कोने कोने से कुर्सियाँ इकट्ठी करके हॉल में ले आए। तशरीफ रखने से पहले सोनम को कुर्सी पे पड़ी राखी दिखाई तो दी, पर फिल्म शुरू हो चुकी थी और उसकी पेशेंस खत्म। सोनम ने राखी साइड टेबल पे ट्रांसफर करी और पॉपकॉर्न बोल लेके कुर्सी पे बैठ गया। यहाँ राखी हॉल तक पहुँची और वहाँ Dorje की ट्रेन चंडीगढ़ स्टेशन। कूली के ऑफर को पोलाइटली डिक्लाइन करते हुए Dorje ने फिर ट्रैवल बुकिंग की ऐप खोली और मनाली की बस बुक कर ली।
मूवी और गपशप खत्म होते होते रात हो गई थी और घर में यॉर्निंग का पैंडेमिक फैल रहा था। एडन ने टेबल से कोल्ड ड्रिंक का ग्लास उठाया और चला उसे किचन में रखने। नींद में उसने ये भी नहीं देखा कि ग्लास पे चिपकी राखी भी साथ आ गई थी। पर किचन सिंक वाला स्टेशन आने से पहले ही राखी ने अपनी सीट बेल्ट खोली और उतर गई पास के स्टूल पर। यहाँ राखी किचन के स्टूल पे उतरी और वहाँ Dorje उतरा मनाली बस स्टैंड पर। टूरिस्ट की भीड़ से बचते हुए Dorje ने फिर वही ट्रैवल बुकिंग की ऐप खोली और एक टैक्सी बुलाई। Rakshabandhan वाले दिन Jampa आराम से सो के उठी। अब Dorje वहाँ होता तो दोनों त्योहार की तैयारी करते, पर आज तो खैर, इससे पहले कि उसका मूड खराब हो, Jampa ने अपने आप को संभाला और डिसाइड किया कि त्योहार तो मनाना बनता है। उसने झट से फ़ोन उठाया और फट से मिठाई और पूजा का सामान ऑर्डर कर दिया। फाइनली तैयार होकर Jampa ने अपने कमरे में चाय की पहली चुस्की ली ही थी कि दरवाजे की घंटी बजी। लगता है मिठाई आ गई, कहते हुए Jampa ने चाय का कप टेबल पे रखा और दरवाज़ा खोलने के लिए उठी। अभी वो कुछ ही कदम चली होगी कि सामने से उसकी डॉग सुशी दौड़ते हुए आई। पर यह क्या, सुशी के मुँह में तो वो राखी थी जो Jampa ने Dorje के कमरे में रखी थी। अरे, तू फिर भाई के कमरे में गई थी? Jampa ने सुशी को डांटा। तुझे तो मैं बाद में देखूँगी, कह के Jampa ने दरवाजे की तरफ़ हाथ बढ़ाया, लेकिन फिर से सुशी ने बीच में आके अपना मुँह ऊपर कर दिया। Okay okay, let me take that, कह के Jampa ने सुशी से राखी ली और फिर दरवाज़ा खोला। सामने खड़ा था Dorje और उसे देख के दरवाजे के साथ साथ Jampa का मुँह भी खुला रह गया। राखी की तरफ़ देखते हुए Dorje बोला, मुझे बाहर ही खड़े रखना है या अंदर चल के त्योहार मनाएँ? ये सुन के Jampa का शौक कुछ कम हुआ और वो Dorje को ज़ोर से हग करते हुए बोली, भाई तुम आ ही गए मेरी रक्षा करने, आना ही था। Dorje मुस्कुराते हुए बोला, and it's not about Raksha my dear sister, it's about our Bandhan.